नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Deepshikha's Lifestyle Vlog में। आज की वीडियो में जो हमारी रसोई घर में तवा को किस तरह रखना है, कहाँ रखना है और कैसे रखना है, ये मैं बताने वाली हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि ये जो तवा है अगर इसको अच्छे से नियम से नहीं रखेंगे तो घर में दरिद्रता, दुख और तकलीफ और जो बीमारियाँ हैं वो घर में भरना शुरू हो जाएंगी। तवा के नियम अगर आप नहीं मानते हैं तो मान के चलिए आपकी जो है मानहानि, धन हानि सब होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि राहु प्रबल हो जाएगा, उससे घर में कलेश बढ़ेंगे, घर में हमेशा अशांति रहेगी और पैसा आएगा पता नहीं चलेगा कब आया और कब चला गया। तो कुछ बहुत ही ज़रूरी नियम होते हैं इस तवा से जुड़े हुए, क्योंकि रसोई की जो सबसे पवित्र चीज़ होती है ना, वो ये तवा है। तो इसके भी कुछ नियम हैं, मैं बता रही हूँ अपनी वीडियो में, आप देखिएगा। सही लगते हैं तो लाइक ज़रूर कर देना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, जिससे कि आगे भी इस तरह की वीडियोस आपको देखने को मिलती रहेंगी। तो ये जो तवा है रसोई घर में कभी भी, जैसे कि आपने रोटी बना ली है, पराठा बना लिया है, अब बनाने के बाद आपने सारी चीज़ों की सफाई कर दी है, लेकिन चूल्हे पे आपका ये तवा इसी तरह से रखा हुआ है। पहली बात तो ये गंदा है, दूसरा आपने चूल्हे के ऊपर ही रख के छोड़ दिया है। तो ये आपको कभी भी नहीं करना है कि गंदा तवा ऐसे ही चूल्हे पे नहीं रखना है। काफ़ी बार मैंने देखा हुआ है कि जो बची हुई रोटियां होती हैं या रोटियां बनाने के बाद बहुत से लोग क्या करते हैं कि इसी गरम तवे के ऊपर ही रख देते हैं और किसी अलग बर्तन से या प्लेट से उसको ढक के रख देते हैं। तो एक तो आपने अपने तवे को जूठा छोड़ा हुआ है, ऊपर से उसको और भी गंदा कर दिया है और उसको उसी के ऊपर वजन रख के ढक के रख दिया है। तो ये भी आपको नहीं करना होता है। इससे क्या है कि बहुत ही गलत प्रभाव पड़ता है हमारे जीवन में। और कुछ महिलाएं ऐसा भी मैंने देखा है कि थोड़ा सा आलस होता है कि अब इसको तवा को फिर क्या धोना, चलो इसी में पानी के छींटे लगा देते हैं और कपड़े से फिर बाद में हम इसको पोंछ देंगे और फिर बाद में देखेंगे जब धुलेंगे। तो ये भी आपको नहीं करना है भूल के, ये बहुत ही गलत तरीका है। अब क्या है कि काम कर लिया है घर का, सारा काम हो चुका है, पर तवे को हमने इस तरह से रख दिया है चूल्हे के ऊपर, यानी कि खड़ा करके चूल्हे के ऊपर ही रख दिया है। तो ये जो चूल्हे के ऊपर इस तरह से तवा खड़ा करके रखते हैं ना, ये बहुत गलत तरीका होता है। इससे क्या है कि हमारा जो कर्जा होता है ये चढ़ना शुरू हो जाता है। घर में बरकत का तो पता नहीं चल रहा है, ऊपर से जो कर्जा है वो भी चढ़ता जा रहा है। और अगर आपको तवा रखना है तो आप इसको चूल्हे से नीचे उतार के रख दीजिए, लेकिन उल्टा तवा नहीं रखना होता है। इससे क्या है कि जो राहु होता है उस वो उल्टी दिशा में चलना शुरू कर देता है हमारे जीवन में, क्योंकि ग्रह जब बिगड़ जाते हैं ना तो हमारे घर गृहस्थी का, हमारा जो धन दौलत का सारा चक्र ही बिगड़ जाता है। तो उल्टा तवा कभी भी हमें घर में नहीं रखना है।
जैसे हम अपने घर की धन लक्ष्मी को, पैसे को, रुपए को सभी से छुपा के रखते हैं, तो हमें अपने इस तवा को भी लोगों की नज़रों से, चाहे वो घर के हों या बाहर के हों, छुपा के ही रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि जो हमारा बर्तनों का स्टैंड होता है वो खुला ही होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये रख दिया है, अब इसमें कोई भी किचन में जाएगा ना पहले तो और बर्तनों के साथ साथ तवा पे भी उसकी नज़र पड़ेगी। तो इस तरह से तवा को नहीं रखना है, ना ही स्टैंड में रखना है, ना ही किचन में भी ऐसी किसी स्थान पे रखना है कि कोई भी अंदर जाता है सबसे पहले तवा को ही देखे। और जो दिशा होती है वो आपको अपने किचन के जब आप काम कर रहे हो ना तो दाहिने हाथ पे रखना चाहिए। जैसा कि मैंने अपनी जो किचन है उसके दाहिने हाथ पे इस तरह का एक छोटा सा कॉर्नर है, वहाँ पे जगह बनाई हुई है इस तवा को रखने की। इससे क्या है, कोई भी किचन में आएगा ना वो सामने देखेगा, कॉर्नर में जल्दी नहीं देखता है कोई भी, तो तवा हमारा छिपा हुआ रखा रहता है। इससे बहुत ही जो है अच्छा प्रभाव पड़ता है, अन्नपूर्णा माता भी प्रसन्न रहती हैं। और हमेशा दाहिने तरफ रखना है, साफ सुथरा रखना है, छुपा के रखना है। अब ये और चीज़ों के पीछे छुप जाता है तो जल्दी से किसी की भी नज़र नहीं पड़ पाती है। तो ये बहुत ज़रूरी है हमारे तवा से जुड़े हुए नियम, जिससे घर में बरकत बहुत ही होती है। अब कई महिलाओं का क्या होता है कि जो खाना बना लिया, गरम गरम ही तवा इस तरह से पानी के नीचे खुला छोड़ देते हैं कि ठंडा हो जाएगा और जल्दी से धो देंगे। तो इससे क्या है, जो आवाज़ आती है वो आवाज़ हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा जो है उत्पन्न करती है, घर में कलेश को बढ़ा देती है। सबके मन में अशांति रहती है, गलत गलत विचार आते हैं और लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। तो और कभी भी गरम तवे को हमें नहीं धोना है। आपने खाना बना लिया है, चूल्हे से उतार के रख दीजिए, उसको थोड़ा ठंडा होने दीजिए। जब ठंडा हो जाता है फिर आप अपने तवे को अच्छे से मांज के रख दें। और आगे का नियम ये है कि तवा हमारा कई बार क्या है, इतना गंदा ऐसा हो जाता है कि चारों तरफ इसमें देखिए चिकनाई की जो है ना लेयर्स जम जाती हैं। अब क्या करते हैं, ये छूटता तो जल्दी है नहीं, फिर हम कोई भी नुकीली या धारदार चीज़ लेते हैं, उससे इसको खुरचना शुरू कर देते हैं। तो वो बिल्कुल भी नहीं करना है। इससे क्या है कि राहु एक्टिवेट हो जाता है और सारे काम हमारे जो है बिगड़ना शुरू हो जाते हैं। फिर हम किस्मत को कोसते हैं, बोलते हैं कि किस्मत ही ख़राब है, पता नहीं क्या लिखवा के लाए हैं किस्मत में, कुछ भी करो कभी काम बनता ही नहीं है, बनते बनते काम मेरे बिगड़ते चले जा रहे हैं, पता नहीं क्या होगा, क्या मेरी किस्मत में लिखा हुआ है। तो इस तरह की बातें करने से अच्छा है कि ये जो तवा के नियम हैं वो मानना शुरू कर दीजिए। तवा को रोज़ के रोज़ बहुत अच्छे से साफ़ कीजिए, इस तरह की लेयर कभी भी नहीं जमेगी। तो ये सभी बहुत ही ज़रूरी नियम हैं घर की रसोई से जुड़े हुए और तवा से जुड़े हुए। आज से ही आप मानना शुरू कर दीजिए। देखिए कुछ ही महीनों में आपके घर का जो माहौल है, वातावरण है, जो धन हानि हो रही है वो होना बंद हो जाएगी, सब का काम बनना शुरू हो जाएगा। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। Please like, share and subscribe my channel.